Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 1st of August 2023. तो गाइस आज है तारीख 1 अगस्त 2023 और है ट्यूसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, हर रोज़ मॉर्निंग में राइट टाइम 5 बजे आपको ये वीडियो इसी चैनल पर मिल जाता है। तो आज कौन कौन समय पर वीडियो में प्रेजेंट हो चुका है नीचे लाइव चैट में ज़रूर से लिखना। इस लेक्चर में हम लोग मेजरली Indian Express के ऊपर फोकस करते हैं, लेकिन इसके साथ साथ बाकी सारे इंपॉर्टेंट सोर्सेज जैसे कि PIB, down to earth, live mint, इन सभी के न्यूज़ आर्टिकल्स को प्रॉपर बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में कवर करते हैं। इस लेक्चर का जो एंड है वो बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, उसको बिल्कुल भी मिस मत करना, क्योंकि वीडियो के लास्ट में आपको डेली बेसिस पर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करवाई जाती है, यानी कि पूरे लेक्चर को फुल कंसंट्रेशन के साथ में सुनना है। लास्ट में आपको टेस्ट दिया जाएगा, उसको अटेम्प्ट करना है ताकि आप देख सको आपने क्या क्या इस लेक्चर से सीखा है, और इससे ये भी प्रैक्टिस हो जाएगी कि अगर एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आएगा यहाँ से तो आप उसको कैसे सॉल्व कर सकोगे। बाकी इस लेक्चर का पीडीएफ वगैरह डाउनलोड करना है तो उसके लिए आपने टेलीग्राम पर जाना है, वहाँ पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education यूपीएससी, आपको ये टेलीग्राम चैनल मिलेगा। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। और अगर आप मेरे साथ में पर्सनली जुड़ना चाहते हो तो उसके लिए इंस्टाग्राम पे जाना है, अगेन वहाँ पे जाके फिर से लिखना है Deepak Yadav Education, मेरा प्रोफाइल मिलेगा जहाँ पर 13,000 से ज़्यादा लोग ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। Now start करते हैं सेशन को। आज के कुछ रेलिवेंट टॉपिक्स हैं, बहुत ध्यान से सुनना। साइंस एंड टेक के काफ़ी सारे आर्टिकल्स मैं डिस्कस करने वाला हूँ। सबसे पहला जो आर्टिकल आने वाला है वो है आईएनएस विक्रांत के बारे में। आईएनएस मतलब Indian naval ship Vikrant. INS Vikrant आपको पता होगा एक बहुत ही बड़े साइज़ का जो हमारा जहाज़ है, या फिर कह सकते हो एयरक्राफ्ट कैरियर है। एयरक्राफ्ट कैरियर मतलब कि इसके ऊपर बहुत सारे छोटे छोटे और भी विमान रखे जा सकते हैं, उनको ये लेकर कैरी कर सकता है। अच्छा, हमारे पास में दो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, एक तो आईएनएस विक्रांत है, दूसरा कौन सा है ज़रा उसका नाम नीचे कमेंट सेक्शन बताओ, आपको याद होना चाहिए। अच्छा, रिसेंटली ये न्यूज़ में क्यों निकल कर आया है? इसलिए निकल कर आया है कि 19 साल के एक ओल्ड नेवल सेलर, उनकी जो डेड बॉडी है वो यहाँ पर पाई गई है। बताया जा रहा है कि सुसाइड किया गया है। अभी उसको लेकर जो पूरा इन्वेस्टिगेशन बोर्ड है वो बैठा है, इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। कहाँ पर ये सब कुछ हुआ है? आईएनएस विक्रांत पर। इस वजह से यहाँ पर इस आईएनएस विक्रांत की चर्चा हो रही है। तो आईएनएस विक्रांत भारत का पहला indigenously designed and manufactured aircraft carrier है। मतलब क्या है इंडिजीनियसली, मतलब क्या होता है, इसको हमारे देश के अंदर बनाया गया, हमारे देश ने खुद से इसको डेवलप किया है, डिज़ाइन भी खुद किया है, मैन्युफैक्चर भी खुद किया है इस एयरक्राफ्ट कैरियर को। नाम से पता चल रहा है बड़े बड़े विमान को लेकर ये कैरी कर सकता है दूर तक, ठीक है। जैसा आप इसके ऊपर पूरा का पूरा यह देख पा रहे होंगे, पूरा सिस्टम बना हुआ है। प्लस ये जो पूरा शिप है इसको डिज़ाइन किया गया है इंडिया के अंदर में, और डिज़ाइन करने वाला ग्रुप कौन सा है, तो वह है Indian Navy's warship design bureau. और इसको तैयार करने वाला, कंस्ट्रक्ट करने वाला ग्रुप कौन सा है, तो वो है एमएस कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड, जिसने इसको कंस्ट्रक्ट किया है। ये जो हमारा एयरक्राफ्ट कैरियर है, ये हमारी जो वाटर नेवी है उसकी स्ट्रेंथ, उसकी जो पावर से और ज़्यादा बढ़ा देता है। खासकर जो हमारा समुद्र का गहरा वाला रीजन है, डीप सीज है, वहाँ पर भी हमारी जो कैपेबिलिटीज़ हैं, हमारी जो स्ट्रेंथ है उसको मेंटेन करके रखता है। इस पर काफ़ी सारे वेपन्स भी लगा रखे हैं। हमारे दुश्मन को आराम से यहाँ पर ये जो पूरा जहाज़ है वो टारगेट कर सकता है। ये जहाज़ बहुत ही विशाल साइज़ का होता है। अब इसी के साथ में जैसी भारत के पास में ये आईएनएस विक्रांत आता है और उसी की वजह से इंडिया कहीं ना कहीं जो बड़े बड़े देश हैं जिनके पास भी अपने बड़े बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं, उस वाले ग्रुप को भारत ज्वाइन कर लेता है। For example US, Russia, France, UK, China, ये सारी कंट्रीज़ वो कंट्रीज़ है जिनके पास में भी ऑलरेडी बड़े बड़े साइज़ के एयरक्राफ्ट कैरियर हैं। तो इंडिया के पास में जैसे ही स्टार्टिंग में ये आईएनएस विक्रांत तैयार हुआ, हमने भी यहाँ पर इस वाले ग्रुप को ज्वाइन कर लिया। उसके बाद में हमारे पास में अभी एक और एयरक्राफ्ट कैरियर आ चुका है, आपको पता होना चाहिए उसके बारे में, नाम मैंने आपसे पूछा था पहले ही। अब इस आईएनएस विक्रांत के कुछ फीचर्स हैं वो ज़रूर से आपको पता होने चाहिए। सबसे पहली चीज़, इसकी जो लेंथ है वो 262 मीटर्स के आसपास है, इसकी जो ब्रेड्थ है वो 62 मीटर्स के आसपास है। जो वज़न है इस एयरक्राफ्ट कैरियर में, जो इसका डिस्प्लेसमेंट वेट है वो है 43,000 टन्स के आसपास का। इसमें चार गैस टरबाइन वाले जो इंजन्स हैं उनका यूज़ किया गया है। स्पीड लगभग कह सकते हो बावन किलोमीटर प्रति घंटे की देखने को मिलती है। एंड्योरेंस की बात करेंगे तो लगभग 13,890 किलोमीटर तक यह ट्रैवल कर सकता है। बाकी एयरक्राफ्ट की कैपेसिटी बात करेंगे तो 30 अलग अलग जो विमान हैं, जो हमारे एयरक्राफ्ट्स हैं, उसमें आप फाइटर जेट्स भी कह सकते हो, विंग एयरक्राफ्ट भी कह सकते हो, है ना, इन सब चीज़ों को इसके ऊपर रखा जा सकता है। हेलीकॉप्टर्स इसके ऊपर रख कर कैरी किए जा सकते हैं। जो हमारे एंटी सबमरीन वॉरफेयर हेलीकॉप्टर्स होते हैं, यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स होते हैं, वो भी यहाँ पर इसके ऊपर रख कर कैरी किए जा सकते हैं। जैसा आप देख पा रहे होंगे हेलीकॉप्टर है, ये इसके ऊपर उतर जाएगा। ऐसे हमारे फाइटर जेट्स भी उतर सकते हैं। इससे क्या होगा, समुद्र के बीचों बीच में ये कैरी करके क्या कर सकता है, यहाँ पे हमारे समुद्र के बीच में जो फाइटर जेट्स हैं वो आराम से उड़ सकते हैं। अगर कोई ऑपरेशन चलाना है तो वो यहाँ पर इस एयरक्राफ्ट कैरियर के माध्यम से चलाया जा सकता है। समझ गए? आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला article GS paper number three agriculture के पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट होने वाला है। हमारा एनवायरनमेंट का पॉइंट ऑफ व्यू और साथ ही साथ में एग्रीकल्चर के सेक्शन से भी आप इसको लिंक कर सकते हो। यूरिया गोल्ड के बारे में बात की जा रही है तो पीएम मोदी ने रिसेंटली अभी इस यूरिया गोल्ड को लॉन्च कर दिया है। अब ये क्या है? अच्छा, आपने नीम कोटिंग वाला यूरिया के बारे में सुना होगा। अब यूरिया क्या होता है पहले दोस्तों ये समझो। देखो, जो खेती होती है ना, उस खेती को बढ़ाने के लिए, हमारी फसलों की सुरक्षा के लिए हम क्या करते हैं, फर्टिलाइज़र का यूज़ करते हैं।
फर्टिलाइज़र यानी खाद का यूज़ करते हैं। अलग अलग प्रकार के फर्टिलाइज़र आते हैं, जैसे यूरिया भी एक प्रकार का फर्टिलाइज़र है जो कि सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है भारत के अंदर में। यूरिया के अलावा DAP, diammonium phosphate, MOP, muriate of potash, ये सारी चीज़ें क्या हैं? ये सारी चीज़ें हमारी फर्टिलाइज़र हैं। जैसे डीएपी, एमओपी, ये वाले जो फर्टिलाइज़र है थोड़े कॉस्टली हो जाते हैं, महंगे पड़ जाते हैं। यूरिया सस्ता रहता है, तो यूरिया का कंजम्पशन हमारे देश में सबसे ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा उपयोग यूरिया का हो रहा है। एक समय स्टार्टिंग में जब यूरिया आया था तो वो वाइट कलर का हुआ करता था, कुछ इस प्रकार से आप देख पाओगे जो हमारे फार्मर है ना, इनके बैग में इस पूरे कट्टे में यूरिया भर रखा है और ये खेत में इस प्रकार से यूरिया का छिड़काव कर रहे हैं। ये वाइट कलर का आपको दिख रहा होगा, जिससे हमारी जो फसल है उनके प्रोटेक्शन के ऊपर काम किया जाएगा। ये खाद का काम करेगा हमारी फसलों के लिए, समझ गए। लेकिन धीरे धीरे क्या किया गया, जैसे ये देखा वाइट यूरिया का अलग गलत उपयोग भी हो रहा है, मतलब एग्रीकल्चर सेक्टर के अलावा डेयरी इंडस्ट्री में दूध में मिलावट कर रहे थे यूरिया से, और भी कई सारी जगह पर यूरिया के मिलावट होने स्टार्ट हो गए। तो इसके लिए क्या किया, इसके लिए यहाँ पर यूरिया के ऊपर नीम की कोटिंग कर दी गई। जो हमारा नीम होता है ना हरा कलर का, उसकी कोटिंग कर दी गई ताकि यहाँ पर इसका कलर चेंज हो जाए, और वाइट से इसका कलर ग्रीन हो गया। और नीम की कोटिंग करने से केवल यहाँ पर इसके यूज़ को लेकर फ़ायदा नहीं मिला, इसका जो उपयोग हम कर रहे हैं एग्रीकल्चर सेक्टर में, हमारी मिट्टी के उपजाऊपने में, हमारी फसलों के लिए थोड़ा और ज़्यादा ये बेनिफिशियल हो गया। तो हमने इसको ग्रीन कलर में बदल दिया था। लेकिन अब ग्रीन से सीधा बात की जा रही है गोल्डन कलर में। अब यूरिया गोल्डन कलर वाला भी लॉन्च हो चुका है, जो कि हमारे पीएम मोदी ने लॉन्च किया है। सवाल यह है कि सर ये गोल्डन कलर कैसे हो गया इसका, वो सब कुछ समझेंगे, डोंट वरी। तो पीएम मोदी ने हाल ही में यूरिया गोल्ड को लॉन्च किया। एक नई वैरायटी यूरिया की आ चुकी है मार्केट के अंदर में। ये जो नई वैरायटी है यूरिया की, इसके ऊपर सल्फर की कोटिंग की गई है। किसकी? सल्फर की। और दोस्तों आपको पता होगा सल्फर गोल्ड कलर का होता है, येलोइश कलर का होता है। जैसा आप यहाँ पर ये हेडलाइन देख रहे हो, इस प्रकार का यहाँ पे सल्फर देखने को मिलेगा। तो सल्फर की कोटिंग कर दी गई इसके ऊपर, वो कलर चढ़ गया इसके ऊपर, इसकी वजह से यहाँ पर ये यूरिया गोल्ड कलर का हो गया। समझ गए? तो सल्फर की कोटिंग करने से क्या होगा, यूरिया में अब थोड़ा सल्फर भी ऐड हो जाएगा। इससे कोई फ़ायदा मिलेगा? हाँ बिल्कुल फ़ायदा मिलेगा। हमारी मिट्टी के अंदर में कई सारी जगह पर सल्फर की डेफिशिएंसी है, सल्फर की कमी है, और हमारी मिट्टी को सल्फर चाहिए होता है अपनी प्रोडक्टिविटी के लिए। तो वो जो सल्फर की कमी है वो यहाँ पर पूरी होती हुई नजर आएगी, क्योंकि अब हमने यूरिया में सल्फर मिला दिया। यूरिया को छिड़काव करेंगे, सल्फर भी जाएगा मिट्टी के अंदर में, तो सल्फर की डेफिशिएंसी कम होगी। सर जो फार्मर्स अलग से सल्फर खरीद के डाला करते थे वो वाला पैसा बच जाएगा। समझ गए? तो ये जो यूरिया गोल्ड है, ये कहीं ना कहीं बोला जा रहा है कि नीम कोटिंग वाले यूरिया को आगे ओवरटेक कर सकता है। नीम वाला यूरिया भी यूज़ किया जा रहा है, लेकिन नीम वाले यूरिया से, उस हरे वाले यूरिया से ज़्यादा बेनिफिट आपको इस यूरिया गोल्ड में नज़र आएंगे, एफिशिएंसी के मामले भी और साथ ही साथ में दाम के मामले में भी, यानी इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से भी। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि जो यूरिया गोल्ड है ये बाकी सब, बाकी सारे जितने भी फर्टिलाइजर्स हैं उनके कंपैरिजन में बेस्ट कैसे है या बेटर कैसे है।
तो जो सल्फर वाला यूरिया होता है, सल्फर येलो कलर का है, जिसकी वजह से इसको गोल्ड गोल्डन कलर मिला है, इस वजह से इसको नाम गोल्डन यूरिया दिया गया है। तो जो सल्फर यूरिया होता है ना, ये कहीं ना कहीं हमारे एनवायरनमेंट में क्या फ़ायदा करेगा, ये नाइट्रोजन को रिलीज़ करने का काम करेगा। सल्फर यूरिया से नाइट्रोजन रिलीज़ होगा और नाइट्रोजन धीरे धीरे रिलीज़ होगा, ऐसा नहीं एक साथ, धीरे धीरे यहाँ पर रिलीज़ होता हुआ नजर आएगा। प्लस यहाँ पे ह्यूमिक एसिड को भी लगाया गया है। ह्यूमिक एसिड जो यहाँ पर यूरिया गोल्ड में पाया जाएगा ना, ये एसिड क्या कर सकता है, इस खाद की, इस फर्टिलाइज़र की, यूरिया की उम्र को बढ़ा सकता है। तो एक फ़ायदा ये भी है इसका। दूसरा यहाँ पर ये जो प्रोडक्ट है ये केवल यूरिया के कंजम्पशन को सब्सटीट्यूट नहीं करेगा, उसके साथ साथ फर्टिलाइज़र के यूज़ को कम भी करेगा। यानी जो नॉर्मल यूरिया था हमारा, उसकी खपत ज़्यादा लगती थी, ज़्यादा छिड़काव किया जाता था, लेकिन जो ये गोल्डन वाला यूरिया है इसको आप कम यूज़ करके भी उसके ज़्यादा जो बेनिफिट्स हैं या ज़्यादा यहाँ पर एफिशिएंट लेवल पर यहाँ पे जो उसकी एफिशिएंसी है वो उसको गेन कर सकते हो। जो हमारी रिपोर्ट है, रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बात की जा रही है पंद्रह किलोग्राम का जो ये गोल्ड वाला यूरिया है, पंद्रह kilogram gold urea is equal to the twenty kilogram of conventional urea. जो हमारा नॉर्मल वाइट कलर वाला यूरिया होता है ना, उसमें वो वाला ले लो बीस किलोग्राम और गोल्डन वाला ले लो या सल्फर वाला पंद्रह किलोग्राम। और दोस्तों दोनों के बीच का जब कंपैरिजन देखोगे तो दोनों इक्वल है, मतलब पंद्रह किलोग्राम गोल्डन वाला यूरिया बीस किलोग्राम नॉर्मल यूरिया के बराबर है, बराबर की ताकत है, बराबर का एफिशिएंसी लेवल दोनों में देखने को मिलेगा। तो इसका मतलब गोल्डन यूरिया कहीं ना कहीं बेटर परफॉर्म कर रहेगा। अब बात आती है नीम कोटिंग यूरिया की। तो जैसे मैंने आपको नीम कोटिंग के बारे में बता दिया है, यूरिया को हम लोग यूज़ करते हैं as a nitrogen based fertilizer. Nitrogen के लिए यहाँ पर इसको यूज़ किया जाता है ताकि जो हमारे प्लांट्स हैं उनको एसेंशियल नाइट्री न्यूट्रिएंट्स जो है, जो पोषण है वो मिल पाए, ताकि प्लांट्स की जो ग्रोथ है वो बढ़िया हो पाए। तो जो नीम कोटिंग यूरिया है ना, नीम कोटिंग यूरिया अपने आप में एक स्पेशलाइज फॉर्म में होता है, है ना, एक यूरिया फर्टिलाइज़र जिसके ऊपर नीम की कोटिंग की गई है उसका यूज़ करते हैं। इसके अपने आप में फ़ायदे मिलते हैं। ये हमारे एनवायरनमेंट को अच्छे से मेंटेन करता है, ये कहीं ना कहीं नाइट्रोजन को एक कंट्रोल्ड वे में रिलीज़ करता है, नाइट्रोजन का एफिशिएंट लेवल पर यहाँ पर यूज़ किया जा सके उसके ऊपर मेन फोकस करता है, है ना। जो यहाँ पे नाइट्रोजन का यूज़ है वो प्लांट्स अच्छे से कर सकें उसके लिए यूज़ करता है। तो नीम वाले कोटिंग, नीम नीम कोटिंग यूरिया के भी अपने फ़ायदे हैं, गोल्ड वाले के भी अपने फ़ायदे हैं, लेकिन गोल्ड वाला आज के समय पर न्यूज़ में है। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि गोल्डन यूरिया के पीछे का रीज़न क्या है, तो वो है sulphur. Sulphur is the main reason. समझ गए? आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर कर देना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना है। हमारा एक टारगेट है 2000 प्लस लाइक्स का, प्लीज़ आप उसको पहुंचा सकते हो। इस आर्टिकल में बात की जा रही है ओसिरिस रेक्स स्पेसक्राफ्ट के बारे में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट।
न्यूज़ क्या निकल कर आ रही है? खबर ये निकल कर आ रही है कि जो नासा का ओसिरिस रेक्स स्पेसक्राफ्ट है, नासा का ये वाला स्पेसक्राफ्ट है, ये ना वापस लौट रहा है। पता है 2016 में इसको लॉन्च किया गया था, 2016 से 16 से ये पृथ्वी से बाहर गया हुआ है और पृथ्वी के पास वाली जो एक एस्टेरॉयड है, है ना, उस एस्टेरॉयड पर जाकर वहाँ से सैंपल को कलेक्ट करके वापस ला रहा है। तो ये जो ओसिरिस रेक्स वाला स्पेसक्राफ्ट है, ये जो स्पेसक्राफ्ट आपको दिख रहा है जो 2016 में पृथ्वी से बाहर अंतरिक्ष में गया था, वो उसने अपना काम कर दिया है, सैंपल कलेक्ट कर लिया है। अब वो वापस से पृथ्वी की तरफ रिटर्न हो रहा है 2023 में, यानी इसी साल ये स्पेसक्राफ्ट आ जाएगा वापस। इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में है। तो ओसिरिस रेक्स के बारे में आओ थोड़ी सी बातें जान लेते हैं दोस्तों। ये नासा का स्पेसक्राफ्ट मिशन है। इस मिशन को यहाँ पर डिज़ाइन किया गया है ताकि जो पृथ्वी के पास वाला एस्टेरॉयड है, एस्टेरॉयड यहाँ पर बड़े बड़े चट्टान आपको अंतरिक्ष में देखने को मिलते हैं, उसमें से यहाँ पर एक और बहुत बड़े साइज़ का चट्टान है जिसका नाम रखा गया है बेनू। क्या नाम रखा गया है? B E double N U, Bennu. ये आप देख पाओगे, ये है बेनू, समझ गए। तो बेनू पर यह स्पेसक्राफ्ट भेजा गया था। ओसिरिस रेक्स की फुल फॉर्म ध्यान रखना, कई बार फुल फॉर्म दे दी जाएगी ऑप्शन के अंदर में और इसमें कुछ चेंज कर दिए जाएंगे, आपको करेक्ट फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। तो इसकी फुल फॉर्म है origins spectral interpretation resource identification security regolith explorer. अब इसका गोल क्या है? इस स्पेसक्राफ्ट का मेन गोल यह है कि वो बेनू वाले एस्टेरॉयड पर जाए। इस बेनू एस्टेरॉयड को 101955 बेनू के नाम से भी जानते हैं। इस एस्टेरॉयड पर जाए और वहाँ से 59 ग्राम्स के आसपास जो सैंपल है उसको कलेक्ट करे। कलेक्ट कर लिया इसने, अब ये पृथ्वी पर वापस से लौट रहा है ये सैंपल लेकर। अच्छा, सवाल यह है कि ये सैंपल लाएगा, हम करेंगे क्या इससे? तो जो इस मिशन का मेन टारगेट है वो साइंटिस्ट क्या करना चाहते हैं कि इस प्लैनेट से सैंपल को लाने के बाद में इन्वेस्टिगेट करना चाहते हैं कि कैसे जो प्लैनेट्स हैं हमारे, जो गैसे ग्रह हैं, उनका फॉर्मेशन हुआ था, कैसे हमारे प्लैनेट्स बने थे, कैसे हमारा पूरा का पूरा यूनिवर्स धीरे धीरे फॉर्म हुआ है, ये रिसर्चेस की जाएंगी। ठीक है, अभी ये मतलब क्यों ऐसा किया जा रहा है मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताऊंगा, डोंट वरी। ठीक है, अब इससे क्या होगा, जो सैंपल आएगा उस सैंपल से अंडरस्टैंड करेंगे एस्टेरॉइड्स के बारे में कि एस्टेरॉइड्स कैसे, ये जो बेनू है वो हमारी पृथ्वी को अफेक्ट कर सकता है, पृथ्वी से क्या इसमें सिमिलैरिटीज़ हैं। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, किसी भी एस्टेरॉइड का, क्योंकि एस्टेरॉइड से सैंपल कलेक्ट करने का कोई भी हमने पहले काम नहीं किया है, तो किसी एस्टेरॉइड से सैंपल कलेक्शन करने का सबसे पहला स्पेसक्राफ्ट यही है ओसिरिस रेक्स। इसको लॉन्च 8 सितंबर 2016 में किया गया था। ये बेनू पर पहुंचा 2018 में, सैंपल कलेक्ट किया और वापस लौट रहा है अब, और अभी यहाँ पर इसी साल ये लौट आएगा। अब थोड़ा सा एस्टेरॉइड बेनू के बारे में पढ़ लेते हैं कि आखिरकार बेनू पे ही क्यों भेजा गया ये स्पेसक्राफ्ट, ये भी तो जानना ज़रूरी है। हज़ारों एस्टेरॉइड्स हैं यहाँ पर, हज़ारों एस्ट्रो, बहुत ही ज़्यादा एस्टेरॉइड से गिनती नहीं है उनकी। बेनू पे क्यों भेजा गया? क्योंकि बेनू पृथ्वी से 200 मिलियन माइल्स दूर है, पहली चीज़। सेकंड, बेनू नाम का जो एस्टेरॉइड है इसको डिस्कवर किया गया था नासा की एक टीम के माध्यम से, ठीक है, और कह सकते हो 1999 में जो है इसको फाउंड किया गया। ये जो एस्टेरॉइड है ये बी टाइप वाला एस्टेरॉइड है। अच्छा, बी टाइप वाले एस्टेरॉइड कौन से होते हैं? बी टाइप एस्टेरॉइड वो होते हैं जिसके अंदर में कार्बन और कुछ और अदर मिनरल्स के अच्छे खासे मात्रा में अमाउंट पाया जाता है। कार्बन और मिनरल्स पाया जाता है, वो यहाँ पर बी टाइप एस्टेरॉइड है। अब बेनू का जो आधा अंदर का हिस्सा है, अंदरूनी हिस्सा है, वो 20 से 40% एम्प्टी है, खाली है। बोला यह जा रहा है, साइंटिस्ट का मानना यह है कि देखो, अब ये बात ध्यान से सुनना कि बेनू के ऊपर स्पेसक्राफ्ट क्यों भेजा जा रहा है, क्योंकि साइंटिस्ट का मानना यह है कि जो ये एस्टेरॉइड है, ये जो पूरी चट्टान है अंतरिक्ष के अंदर में जिसको नाम दिया गया है बेनू, ये सोलर सिस्टम जब हमारा पूरा का पूरा सौर मंडल बन रहा था तभी ये बना है। सौर मंडल जब बना है ना, उसी के पहले 10 मिलियन सालों में ये कहीं ना कहीं जो बेनू है वो बनकर नजर आया है। मतलब ये एस्टेरॉइड लगभग 4.5 बिलियन ईयर्स पुराना एस्टेरॉइड है। तो इससे, इसके सैंपल से हमें पता चल सकता है कैसे यूनिवर्स, कैसे सोलर सिस्टम हमारा तैयार हुआ है, कैसे बाकी सारे प्लैनेट्स बने हैं। समझ गए? अब बेनू कहाँ पर है? बेनू बेसिकली बेनू का जन्म यानी इस एस्टेरॉइड का जो जन्म हुआ था वो मेन एस्टेरॉइड बेल्ट में हुआ था। अब एस्टेरॉइड बेल्ट कहाँ पे आती है? वो मार्स और जुपिटर के बीच में आती है। अब ये क्या है? ये देखो, ये हमारा सोलर सिस्टम हुआ, ठीक है, ये मरकरी, वीनस, अर्थ, उसके बाद आता है मार्स, मार्स के पीछे है जुपिटर। तो मार्स और जुपिटर के बीच में एक और ऐसी छोटे छोटे चट्टानों की, बड़े बड़े चट्टान, छोटे छोटे चट्टान, ऐसे रॉकी पार्टिकल्स की एक पूरी की पूरी बेल्ट चल रही है। इसी को हम लोग एस्टेरॉइड बेल्ट बोलते हैं। और इस प्रकार के चट्टान हमारे सोलर सिस्टम से बाहर भी पाए जाते हैं, उस वाली बेल्ट को बोलते हैं कुइपर बेल्ट। समझ गए? लेकिन अभी जो यहाँ पर बेनू का जन्म हुआ था वो इसी एस्टेरॉइड बेल्ट में हुआ था दोस्तों, इसके बारे में ध्यान रखना है। बोला जा रहा है एस्टेरॉइड यहाँ पे कहीं ना कहीं ये जो बेनू है ये पृथ्वी के क्लोज भी आता चले जा रहा है। अब एस्टेरॉइड क्या होते हैं? वो छोटे छोटे रॉकी ऑब्जेक्ट, वो छोटे छोटे चट्टाने जो कि यहाँ पर हमारे सन को ऑर्बिट कर रही होती हैं। ये जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं, ये ऑब्जेक्ट्स कहीं ना कहीं यहाँ पर कैसे सोलर सिस्टम जब बने हैं तभी यहाँ पर बनकर निकले हैं। बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स यहाँ पे बिलियंस ऑफ ईयर्स पुराने आपको देखने को मिल जाएंगे। ज़्यादातर जो एस्टेरॉइड्स पाए जाते हैं इस मार्स और जुपिटर के बीच में, उस वाले एस्टेरॉइड को हम लोग, मतलब वो जो बेल्ट है बेसिकली, उसको हम लोग एस्टेरॉइड बेल्ट के नाम से जानते हैं। बाकी एस्टेरॉइड हमारे सोलर सिस्टम से बाहर भी पाए जाते हैं, जैसे मैंने आपको बताया है, उसको वो बोलते हैं कुइपर बेल्ट। कुइपर बेल्ट में भी पाए जाते हैं और बाकी सारे कुछ और एस्टेरॉइड्स भी आपको बीच बीच में देखने को मिल जाते हैं। अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में यूरेलाइट के बारे में बात की जा रही है। अब ये यूरेलाइट क्या है? ये यूरेलाइट बेसिकली एक मीटियोराइट है। एक ज़माने में मीटियोराइट गिरा था। ये मीटियोराइट ऊपर से उल्का पिंड गिरा था अंतरिक्ष से, और उस उल्का पिंड गिरने की वजह से इतना बड़ा गड्ढा हो गया है, है ना, ये झील बन गई है। ऐसे कई सारे क्रेटर, क्रेटर मतलब गड्ढा, ऐसे कई सारे क्रेटर बहुत भी हो चुके हैं इंडिया के अंदर में। बड़े बड़े क्रेटर्स आपको देखने को मिलेंगे।
अभी जो हम बात कर रहे हैं एक नए क्रेटर की जिसका नाम है ढाला क्रेटर, जिसका थंबनेल भी आज के इस वीडियो में लगाया गया है। तो हाल ही में एक डिस्कवरी हुई है। उस डिस्कवरी के अंदर में क्या हुआ कि जो हमारे साइंटिस्ट हैं, साइंटिस्ट की जो टीम है, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से साइंटिस्ट आए, यूनिवर्सिटी ऑफ बर्न, स्विट्ज़रलैंड, ये सब साइंटिस्ट साथ में इकट्ठे हुए। इकट्ठे होने के बाद में इन्होंने रिवील किया, इन्होंने यहाँ पर इन्फॉर्मेशन दी है कि जो ढाला क्रेटर बना है ना, ये ढाला क्रेटर कहीं ना कहीं एक एंशिएंट मीटियोराइट जिसका नाम है यूरेलाइट, वो मीटियोराइट टकराने की वजह से बना है। यानी हमारे अंतरिक्ष से एक यूरेलाइट गिरा था, एक ऐसे ही जैसे रॉकी, जो रॉकी पार्टिकल होता है ना एस्टेरॉइड जैसा रॉकी पार्टिकल है वैसे ही है। अब वो पृथ्वी पर गिर जाता है, एक जगह पर रुक जाता है, तो उसका नाम बदल जाता है, उसको मीटियोराइट बोलते हैं। तो इसी मीटियोराइट के टकराने की वजह से कहीं ना कहीं ये गड्ढा बन गया, इतना बड़ा गड्ढा बन गया, समझ गए। तो यूरेलाइट क्या है? यूरेलाइट बेसिकली यहाँ पर एक प्रकार का मीटियोराइट है। अब ये मीटियोराइट क्या होता है दोस्तों, आओ मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में बता देता हूँ पहले ही, ताकि यहाँ पे अच्छे से आपको क्लैरिटी मिल जाए। देखो, ये छोटे छोटे रॉकी पार्टिकल्स हैं हमारे अंतरिक्ष में, बहुत सारे हैं। और अगर कोई रॉकी पार्टिकल, कोई चट्टान हमारे केवल अंतरिक्ष में है, ध्यान रखना, कोई चट्टान केवल हमारे अंतरिक्ष में है तो वो क्या कहलाती है? वो कहलाती है मीटियोरॉइड। इसके आ, नाम के आगे आर ओ I D लगा हुआ है, ठीक है, वो क्या कहलाती है? मीटियोरॉइड। अब सपोज यहाँ पे ये चट्टान गिरनी स्टार्ट हो गई पृथ्वी के साइड पर, और गिरते गिरते हमारे पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में ये एंटर कर गई। एटमॉस्फेयर में जैसे ही एंटर कर गई, इसका नाम बदल दिया जाता है मीटियोरॉइड से, इसका नाम बदलकर मीटियोर कर दिया जाता है। जो ऑब्जेक्ट है वो सेम है, बस इसका पोजीशन चेंज हो रहा है। पोजीशन चेंज होने की वजह से इसके नाम भी चेंज होने लगते हैं। तो मीटियोरॉइड है, गिरना स्टार्ट हुआ, पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में एंटर किया, जैसे ही एंटर किया ये मीटियोर कहलाएगा। और गिरते गिरते वो अगर पृथ्वी पर एक जगह पर गिर जाता है, गिर जाता है भाई, यहाँ पर थम गया गिरकर, तब इसका नाम बदलकर मीटियोराइट पड़ जाता है। मीटियोराइट, आर I T E, समझ गए। तो यहाँ पर यही बोला जा रहा है कि मीटियोराइट है ये एक प्रकार का, जो कि यहाँ पे पृथ्वी पर गिरा था, जिसका नाम है यूरेलाइट, समझ गए। इसका नाम यूरेलाइट क्यों रखा गया है? रशिया का एक गांव है, पॉपुलर गांव नोवो यूरेई विलेज, उसी के नाम पर, क्योंकि इसका यूरेलाइट का सबसे पहला स्पेसिमेन, जो इसका स्पेसिमेन था वो वहीं पर डिस्कवर किया गया था, इस वजह से वहीं के गांव के नाम के ऊपर इसका नाम रख दिया गया। अब यूरेलाइट के कॉम्पोजिशन के बारे में बात करते हैं, इसमें क्या क्या पाया जाता है। जो ये मीटियोराइट गिरा था ना, इसके अंदर सिलिकेट रॉक है, ओलिविन है, उसके साथ साथ carbon, diamond, graphite, metal sulphides, ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं। और इन सब चीज़ों के अलावा, ठीक है, बाकी सारे जैसे मीटियोराइट्स हैं ना, उनसे हटकर इस यूरेलाइट में जो कॉन्ड्रियूल्स होते हैं वो नहीं पाए जाते। बाकी सारे मीटियोराइट में कॉन्ड्रियूल्स पाए जाते हैं, लेकिन इसमें नहीं पाए जाते। कॉन्ड्रियूल्स क्या है? कॉन्ड्रियूल्स बेसिकली छोटा एक ग्रेन के फॉर्म में आपको देखने को मिलेगा, जो कि कहीं ना कहीं हमारे अर्ली सोलर सिस्टम के साथ ही फॉर्म हुआ था।
ठीक है, जैसा हमारा सोलर सिस्टम बना था उस समय पर यहाँ पर इस प्रकार के जो ये कॉन्ड्रियूल्स हैं ये बने थे। लेकिन ये हर एक मीटोराइट में प्रेजेंट है, लेकिन इस वाले मीटोराइट यूरेलाइट में प्रेजेंट नहीं है, ध्यान रखना। समझ गए? चलो आगे आते हैं। अब उसके बाद यहाँ पर बताया जाता है इसके बारे में और कुछ इन्फॉर्मेशन, जैसे ढाला क्रेटर। तो ढाला क्रेटर कैसे बना समझ गए, ये अंतरिक्ष से गिरा, गिरने के बाद में इसने एक गड्ढा बना दिया और वही गड्ढा ढाला क्रेटर कहलाता है। ये गड्ढा कहीं ना कहीं बहुत पुराना और इंडिया के अंदर में अभी तक का सबसे बड़ा गड्ढा है, सबसे बड़ा क्रेटर कहलाता है। तो इंडिया का सबसे बड़ा क्रेटर ढाला क्रेटर, समझ गए। ये कब बना था? आज से ढाई हज़ार मिलियन साल पहले, 2500 मिलियन ईयर्स अगो ये बना था। तो वहाँ पे ना मध्य प्रदेश के अंदर में एक डिस्ट्रिक्ट है शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पर एक गांव है ढाला गांव, उसी गांव में यहाँ पर एक क्रेटर गिरा था, इस वजह से यहाँ पर इसका नाम ढाला क्रेटर रख दिया गया। इसका साइज आप इमेजिन करो, मैसिव साइज था, 11 किलोमीटर का डायमीटर। इस पूरे रॉकी पार्टिकल के चट्टान का जो साइज था 11 किलोमीटर का डायमीटर था। ये यहाँ पे कहीं ना कहीं यहाँ पे कह सकते हो आ, कि एशिया का सबसे बड़ा गड्ढा बन गया है। इसका साइज़ जो है इस क्रेटर का, मैं मैं क्रेटर का बता रहा हूँ, क्रेटर का इस गड्ढे का साइज़ 11 किलोमीटर डायमीटर में है, एशिया का सबसे बड़ा गड्ढा आपको ये देखने को मिल जाता है। समझ गए? आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। अगले आर्टिकल में नॉर्थ सी के बारे में बात की जा रही है। आओ दोस्तों नॉर्थ सी के बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन को गेन करते हैं। रिसेंटली ये न्यूज़ में था, मैंने आपसे द हिंदू के वीडियो में बोला भी था, इसको मैप में देख लेना। काफ़ी लोग होंगे जिन्होंने नहीं देखा होगा, कोई बात नहीं, उनके लिए मैं यहाँ पे कवर करवा दूंगा, आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। हुआ क्या है, रिसेंटली ये जो नॉर्थ सी है ना, इस समुद्र के अंदर में एक जहाज़ जा रहा था। उस जहाज़ के अंदर में एक इंडियन क्रू मेंबर थे, है ना, 300 कारें लेकर जा रहा था वो जहाज़, उसमें आग लग गई। आग लगने की वजह से यहाँ पर जो इंडियन क्रू मेंबर है उनकी मृत्यु हो गई, कुछ लोग इंजर्ड हो गए। इस वजह से यहाँ पर कहीं ना कहीं नॉर्थ सी न्यूज़ में, क्योंकि ये पूरी घटना नॉर्थ सी में हुई है, इस वाले समुद्र के हिस्से में हुई है। अब ये नॉर्थ सी क्या होता है और थोड़ा सा इसके बारे में बात करते हैं, मतलब लोकेशन के बारे में। नॉर्थ सी तो आपको पता है, नॉर्थ सी हमारे नदर्न यूरोप के अंदर है, ठीक है, और ये अटलांटिक ओशन का हिस्सा है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर एग्जामिनेशन में कहीं पर भी क्वेश्चन बनेगा नॉर्थ सी को लेकर, तो वो क्वेश्चन क्या बनेगा, इसके आसपास की बाउंड्री कंट्रीज़ को लेकर कि कौन कौन से देश हैं जो कि नॉर्थ सी के साथ में बॉर्डर्स को अपना शेयर करते हैं। तो United Kingdom, Norway, Denmark, Germany, Netherland, Belgium, France, Faroe Island और नॉर्वे का स्वालबर्ड आर्किपेलागो, ये सब एरियाज हैं जो कि यहाँ पे नॉर्थ सी के साथ में बाउंड्रीज को शेयर करते हैं। अब इसको दोस्तों एक बार मैप में देख लेते हैं। मैप में देखने से एक अच्छी क्लैरिटी आएगी। ये हो गया हमारा नॉर्थ सी। कल हमने बाल्टिक सी पढ़ा था, याद होगा। बराबर में आपको छोटा सा बाल्टिक सी नजर आ रहा होगा, इधर जाओगे अंदर जाओगे तो बड़ा सा बाल्टिक सी देखने को मिलेगा। तो सबसे पहली चीज़, नॉर्थ सी और बाल्टिक सी को जोड़ने वाला स्ट्रेट कौन सा है? कल भी मैंने आपको पढ़ाया था। स्ट्रेट एक ऐसी जगह ही होती है जो दो बड़े बड़े समुद्र को जोड़ रही हो। तो बाल्टिक सी और इधर नॉर्थ सी को जोड़ने वाला जो स्ट्रेट है वो है यहाँ पर, ये वाला जो स्ट्रेट है यह है Kattegat strait, Kattegat bay basically, sorry, यहाँ पर जो स्ट्रेट है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, वो है इसका गेरक स्ट्रेट, ये जो स्ट्रेट है ये क्या करता है, ये हमारे नॉर्थ सी और बाल्टिक सी को जोड़ने का काम करता है। समझ गए। अब नॉर्थ सी के आसपास कौन कौन सी कंट्रीज़ है, नॉर्वे की बात की थी, ये ऊपर आपको जस्ट नॉर्वे नजर आएगा। उसके अलावा ये रहा यूके, नीचे यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जर्मनी, ये रहा नेदरलैंड, ये रहा बेल्जियम, ये रहा फ्रांस, ये रहा डेनमार्क, ये सब कंट्रीज़ आपको देखने को मिलेंगी। ये रहा यहाँ पर स्वीडन। समझ गए। और फरो आइलैंड की बात की थी तो फरो आइलैंड आपको यहाँ पर ये नज़र आएगा। बात क्लियर हो गई। नीचे आपको स्ट्रेट ऑफ डोवर देखने को मिलेगा, ये इंग्लिश चैनल है। अच्छा, इंग्लिश चैनल का यहाँ पे क्या रोल है? इंग्लिश चैनल का रोल यह है कि ये नॉर्थ सी हमारे अटलांटिक ओशन को जो जोड़ता है ना, वो इसी इंग्लिश चैनल के माध्यम से जोड़ता है। नीचे अटलांटिक ओशन है, अटलांटिक ओशन से नॉर्थ सी कैसे जोड़ेगा? इसी इंग्लिश चैनल के माध्यम से। ठीक है, यहाँ से यहाँ निकलोगे तो अटलांटिक सी में पहुँच जाओगे, अटलांटिक ओशन में पहुँच जाओगे। समझ गए। तो ये नॉर्थ सी का यहाँ पर एग्जैक्ट लोकेशन हो गया। आओ नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगले आर्टिकल में बात की जा रही है मार्केरियन 421 के बारे में। अब ये मार्केरियन 421 क्या है, रिसेंटली न्यूज़ में निकल कर आया है। हुआ क्या है, हाल ही में जो नासा का I X P E mission है, आई एक्स पी ई की फुल फॉर्म दोस्तों क्या है, इमेजिंग एक्सरे पोलीमेरिट पोलरीमेट्री एक्सप्लोरर। अब हुआ क्या है मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। नासा का जो ये आई एक्स पी ई मिशन है ना, इन्होंने सुपर मैसिव ब्लैक होल को लेकर एक बड़े साइज़ का जो ये ब्लैक होल है जो हमारे अंतरिक्ष में देखने को मिलता है, जिसका नाम है मार्केरियन 421। ध्यान रखना, आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि हाल ही में मार्केरियन 421 चीज़ की नाम की जो चीज़ है वो न्यूज़ में थी, ये क्या है? तो ये एक सुपर मैसिव बहुत बड़े साइज़ का ब्लैक होल है। ब्लैक होल क्या होता है? जो मतलब कि अपने अंदर कोई भी चीज़ को समा सके। ग्रेविटी वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा हाई होती है, मतलब एक ऐसी जगह, एक ऐसा एरिया जहाँ पे लाइट भी एस्केप नहीं कर सकती, लाइट भी जाए तो उसके अंदर समा जाए, जो भी चीज़ जाए उस सुपर मैसिव ब्लैक होल में समा जाए, वो हमारा ब्लैक होल होता है। कई बार आपको पढ़ा है, मतलब नॉर्मल सी बात है, इसमें कोई यहाँ पर वैसे आप कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं रह गया है, कई बार यहाँ पर इसके बारे में डिस्कशंस हो चुके हैं। तो नासा का जो आई एक्स पी ई मिशन है, इन्होंने अभी सुपर मैसिव ब्लैक होल को लेकर कुछ मिस्ट्रीज़ जो हैं उसके बारे में जानकारी निकाल कर दी है। तो वो है सुपर मैसिव ब्लैक होल कौन सा, मार्करियन 421 वाला। तो मार्करियन 421 वाला जो सुपर मैसिव ब्लैक होल है ना, ये कहीं ना कहीं अभी हाई एनर्जी का जो जेट है उसको कहीं ना कहीं पृथ्वी की तरफ देख फेंक रहा था। ये सुपर मैसिव ब्लैक होल है, ये नीचे ब्लैक होल आपको देखने को मिलेगा। इस प्रकार से इसमें से जो जेट के माध्यम से जो एनर्जी है वो निकल रही थी पृथ्वी की साइड की तरफ, पृथ्वी की तरफ। इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में है। तो बोला जा रहा है कि जो ये मार्करियन 421 वाला सुपर मैसिव ब्लैक होल है, ये पृथ्वी से लगभग 400 मिलियन लाइट ईयर्स की दूरी पर है। ये कहाँ पर स्थित है? तो जो कॉन्स्टिलेशन उर्सा मेजर है वहाँ पर ये लोकेटेड है। अब ये कॉन्स्टिलेशन क्या होता है आपको पता होगा, जो सितारे होंगे आसमान में, कभी-कभी सितारे इस तरीके से आपस में ऐसे लाइन में लगे हुए होते हैं, ऐसे सीक्वेंस में लगे हुए होते हैं कि वो एक शेप को बना रहे होते हैं, उसी को हम लोग कॉन्स्टलेशन बोलते हैं। तो यहाँ पर Ursa Major, Ursa Major basically इस प्रकार का एनिमल आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर सितारा एक यह है, एक यह है, एक यह है। तो इस सितारे ने क्या किया, एक शेप बना लिया, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। तो ये जो शेप बना है इसी को हम लोग कॉन्स्टलेशन बोलते हैं। ये किसका शेप बनना है, उर्सा मेजर का शेप बनना है, ठीक है। तो आपको आपको क्या ध्यान में रखना है कि इसी उर्सा मेजर, इसी कॉन्स्टलेशन के बीच में ये सुपर मैसिव ब्लैक होल आपको देखने को मिलेगा, Markarian 421। Super massive black hole के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं? सबसे पहली बात, इनका जो मास, इनका वज़न बहुत ही ज़्यादा होता है। कह सकते हो हमारा जो सन है, हमारा जो सूरज है, सूरज से भी पचास हज़ार गुना ज़्यादा बड़ा साइज़, ज़्यादा बाहर यहाँ पे इस ब्लैक होल में देखने को मिलता है। और ये जो ब्लैक होल है ये हमेशा से ही जो हमारी गैलेक्सी होती है ना, जो आकाशगंगा होती है, उसके बीचों बीच पाया जाता है। और बोला जाता है कि जितनी भी गैलेक्सीज हमारे अंतरिक्ष में प्रेजेंट हैं, लगभग सभी गैलेक्सीज के पास में अपना एक सुपर मैसिव ब्लैक होल होता है बीचों बीच। क्लियर हो गया। अब ये इन्फॉर्मेशन किसने दी है? तो ये नासा के इस I P x ने दिया, सॉरी I x P ने दी है, इमेजिंग एक्सरे पॉलीमेट्री एक्सप्लोरर। ये क्या है? ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसको नासा ने और साथ ही साथ में इटली की space agency, that is Italian space agency ने मिलकर कोलेब्रेशन के माध्यम से बनाया है। इस मिशन का, इस प्रोजेक्ट का मेन टारगेट है कि वो हमारे यूनिवर्स के अंदर में जो भी एक्सट्रीम है, जो भी एक्सट्रीम और मिस्टीरियस ऑब्जेक्ट्स हैं, इसके बारे में स्टडी कर सके। इसलिए यहाँ पर इस मिशन को तैयार किया गया है। फॉर एग्जाम्पल सुपरनोवा हो गया, सुपर मैसिव ब्लैक होल्स की स्टडी की जा सके, दूसरे हाई एनर्जी ऑब्जेक्ट्स हैं उसकी स्टडी की जा सके, है ना, हमारी अंतरिक्ष में जो भी चीज़ें छुपी पड़ी हैं उसकी इन्फॉर्मेशन निकाल कर हम सामने रख सकें, वो सारा काम यहाँ पर ये आई एक्स पी ई करता है। नाम आते हैं अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल में न्यू मिलीपेड स्पीशी के बारे में बात की जा रही है। अच्छा, इसके बारे में वैसे मैंने The Hindu के वीडियो में बताया था, लेकिन फिर भी यहाँ पे मैं एक इन्फॉर्मेशन शेयर कर देता हूँ, आपको इसके बारे में ज़रूर पता होना चाहिए। मिलीपेड क्या होता है? मिलीपेड जैसा गोजर जो होता है ना, जिसको हम हिंदी में गोजर बोलते हैं, उसी की एक नई प्रजाति यहाँ पर मिली है जिसके पैर 500 के आसपास आपको यहाँ पे छोटे छोटे नजर आएंगे। यहाँ पर ये जो नई प्रजाति है मिलीपेड, ये काफ़ी ज़्यादा इसने बवाल मचा दिया था। रिसेंटली न्यूज़ में बहुत ही ज़्यादा आर्टिकल्स पब्लिश हुए। इसका साइंटिफिक नेम है इलेकेमा सोकल। और ये जो नई प्रजाति है कहाँ पे मिली है? लॉस एंजल्स के अंदर में, यूनाइटेड स्टेट्स में। इस वजह से इसको लॉस एंजल्स मिलीपेड के नाम से भी जाना जा रहा है, ठीक है। और ख़ास बात यहाँ पर यह है कि ये मिलीपेड देख नहीं सकता, ये अंधा है। अंधा होने के बाद ये कैसे चलता है? तो इसके सर के ऊपर एंटीने लगे हुए हैं दो, ये आप देख पा रहे होंगे। इन्हीं एंटीने का यूज़ करता है सारी चीज़ों को, अपने रास्ते को फाइंड आउट करने के लिए। और बोला जा रहा है जो मिलीपेड की प्रजातियाँ होती हैं उनमें कई सारी प्रजातियों के हज़ारों हज़ारों पेड़ भी होते हैं, लेकिन यहाँ पर इसके 500 के आसपास पैर आपको देखने को मिलेंगे। यह मिलीपेड की प्रजाति एक प्रकार की डेट्रीटिवोर है। डेट्रीटिवोर कौन से जानवर होते हैं? डेट्रीटिवोर वो होते हैं जो कि कहीं ना कहीं ऑर्गेनिक मैटर को खाने का काम करते हैं, डेड ऑर्गेनिक मैटर, जैसे सड़ी सड़ी लकड़ियाँ हो गई, है ना, सड़े हुए पत्ते हो गए, इनको खाने का ये काम करते हैं।
आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। अगले आर्टिकल में इंडिया एआई के बारे में बात की जा रही है। इंडिया तो सब समझ गए, एआई बेसिकली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यहाँ पर वर्ड यूज़ किया गया है। हुआ क्या है मैं आपको समझाता हूँ। हाल ही में जो इंडिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मेटा है, इन दोनों ने मिलकर एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को साइन किया है। ये जो एमओयू को साइन किया गया है, क्यों? ताकि यहाँ पर प्रॉपर गाइडलाइंस वगैरह तैयार की जा सकें कि हम लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और जो नई नई टेक्नोलॉजीज़ हैं उसको लेकर किस प्रकार से कोऑपरेट होकर काम करेंगे, साथ में मिलकर काम करेंगे। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के सेक्टर में साथ में मिलकर काम करने के लिए एमओयू को साइन किया गया। अब ये इंडिया एआई क्या है जिसने मेटा के साथ में ये एमओयू साइन किया है? India AI basically national artificial intelligence portal of India है, भारत की एक वेबसाइट जिसको 28 मई 2020 में लॉन्च किया गया था। ये एक नॉलेज पोर्टल है, रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, एक इकोसिस्टम बिल्डिंग इनिशिएटिव भी है। इसका मेन काम क्या है? इसका मेन काम है कि अलग अलग जो कंपनियां हैं, अलग अलग जो कंपनियां हैं जो इंडिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इकोसिस्टम है, उनके साथ में मिलजुल कर, उनके साथ में कोलेब्रेशंस करके काम करना। तो ये जो इंडिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है ये एक जॉइंट इनिशिएटिव है। जॉइंट इनिशिएटिव किस किस का है? तो हमारी एक तरफ है ministry of electronics and IT, दूसरा है यहाँ पर नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन, तीसरा है नैसकॉम। तो इन तीनों के बीच का जॉइंट इनिशिएटिव है, ये तीनों मिलकर इस इंडिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को रन कर रहे हैं। समझ गए? तो इसकी जो ये ministry of electronics and IT तो आप समझ गए। ये नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन क्या है? ये जो ई गवर्नेंस डिवीजन है इसको बनाया गया था 2009 में एक इंडिपेंडेंट बिजनेस डिवीजन के तौर पर डिजिटल इंडिया कॉरपोरेशन के अंडर में। और नैसकॉम क्या है? नैस्को बेसिकली एक नॉट फॉर प्रॉफिट इंडस्ट्री है, प्रॉफिट कमाने का कोई मकसद नहीं है, एक एसोसिएशन, एक उच्च लेवल की बॉडी हमारे आईटी सेक्टर में जो काम करती है। समझ गए? चलो आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। अगला जो है ये हमारा एडिटोरियल है। ये आर्टिकल थोड़ा सा लेंदी है, ध्यान से सुनना, लेकिन बहुत अच्छा है। अच्छे अच्छे पॉइंट्स यहाँ पे राइटर के आपको मिलेंगे साइबर क्राइम को लेकर कि हमें क्या करना चाहिए और साइबर क्राइम को लेकर हमारे देश में आज के समय में क्या क्या चुनौतियाँ, क्या क्या चैलेंजेस नज़र आते हैं। चलो सबसे पहला साइबर क्राइम को लेकर क्या बात हो रही है। Number one point, cyber crime क्या होता है दोस्तों? साइबर क्राइम यह है कि जब हम अपनी टेक्नोलॉजी का गलत उपयोग करने लगे। आजकल साइबर क्राइम बढ़ तो जा रहे हैं, कैसे बढ़ रहे हैं? आपका अकाउंट हैक कर लिया जाता है, आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन शेयर कर दी जाती है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन निकाल के अकाउंट्स हैक हो जाते हैं। तो जितने भी यहाँ पर ये ऑनलाइन डिजिटल डेटा है उसका गलत उपयोग करना, उसका एक्सप्लॉयटेशन करना, टेक्नोलॉजी का एक्सप्लॉयटेशन करना, वही तो साइबर क्राइम है। समझ गए? अब साइबर क्राइम की वजह से कोई किसी एक इंडिविजुअल के लिए भी एक क्राइम हो सकता है, किसी ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर भी यहाँ पर इसका असर हो सकता है, या सरकार के ऊपर भी असर डाला जा सकता है डेटा को हैक करके निकाल कर। अब साइबर क्राइम के अपने आप में एक प्रकार हैं, जैसे पहला है DDoS अटैक। ये कौन सा अटैक होता है? यह है distributed denial of service attack. ये ना क्या होता है, ये यूज़ किए जाते हैं ताकि एक ऑनलाइन सर्विस को अनअवेलेबल कर दिया जाए, जो ऑनलाइन सर्विस दी जा रही है उसको लोगों तक ना पहुंचने दिया जाए। ये कैसे होता है कि ऑनलाइन सर्विस मान लो कोई आपको मिल रही है, आपको ऑनलाइन सर्विस मिल रही है, उसका नेटवर्क डाउन कर देना, है ना, उसका नेटवर्क डाउन कर देना अलग अलग सोर्सेज से ट्रैफिक को वहाँ पर डालकर। तो इस प्रकार का अटैक भी होता है ताकि आपको यहाँ पे प्रॉपर सर्विसेज ना मिल सकें उस पर्टिकुलर ऑनलाइन सिस्टम की। ये भी एक अटैक है, ये भी एक साइबर क्राइम है। सेकंड आता है बोटनेट्स। बोटनेट्स बेसिकली नेटवर्क्स होते हैं, वो नेटवर्क्स जहाँ पर हमारे कंप्यूटर्स आपको देखने को मिलेंगे, प्लस यहाँ पर एक कंट्रोल एक्सटर्नली, मतलब जो हमारे कंप्यूटर्स होते हैं ना उनको बाहर से जो रिमोट हैकर्स होते हैं वो पूरी तरह से कंट्रोल कर रहे होते हैं। जो हैकर्स होते हैं वो हैकर्स कैसे कंट्रोल कर पाएंगे, आपको स्पैम मैसेजेस करेंगे। स्पैम मैसेजेस करने के बाद में यहाँ पर जो कंप्यूटर्स हैं उनको इन बोटनेट्स के माध्यम से अटैक किया जा सकता है। तो बोटनेट्स ऐसे नेटवर्क हैं जो कि यहाँ पर एक कंप्यूटर कॉम्प्रोमाइज़ कंप्यूटर से बनाते हैं जो कि रिमोट हैकर्स हमारे कंट्रोल करते हैं, और वो रिमोट हैकर्स इसको स्पैमली सेंड करते हैं और दूसरे कंप्यूटर्स को अटैक करते हैं इसी बोटनेट्स के माध्यम से। फिर आता है एक आइडेंटिटी थेफ्ट। साइबर क्राइम कब तब, तब भी होता है जब एक इंसान क्रिमिनल एक्सेस के लिए क्या कर रहा है, एक पर्सन की एक पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो उसकी है उसको यूज़ कर रहा है, एक इंसान की जो यूज़र की जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन उसको एक्सेस कर रहा है, ठीक है, और फिर उसके बाद में उसकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन निकालने के बाद में उसकी इमेज ख़राब करने की कोशिश कर रहा है, ये भी एक साइबर क्राइम है। फिर आती है साइबर स्टॉकिंग। अब साइबर स्टॉकिंग क्या होता है, ये भी एक प्रकार का साइबर क्राइम है जहाँ पर ऑनलाइन हैरासमेंट हो गया, ऑनलाइन मैसेजेस करके बार बार यहाँ पर एक पर्सन को हैरेस करना, ईमेल्स करना। जो साइबर स्टॉक है ये कहीं ना कहीं social media, website, search engines, इन सब चीज़ों को यूज़ करता है ऑनलाइन हैरासमेंट करने के लिए किसी लोगों को, ठीक है। फिर उसके बाद में एक होता है फिशिंग। अब ये फिशिंग मतलब मछली पकड़ना नहीं है, ये फिशिंग अलग है। अब ये फिशिंग क्या है मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा बताता हूँ। ये एक प्रकार की सोशल इंजीनियरिंग अटैक है। इसमें क्या होता है, एक इंसान का जो डेटा है उसको चुराया जाता है, उसी डेटा को चुराने के लिए यहाँ पर ये सारा काम हो रहा है। एक इंसान का कार्ड का नंबर, क्रेडिट कार्ड का नंबर, ये सारी चीज़ें यहाँ पर चुराने के लिए काम हो रहा है। ये कैसे होता है? ये तब होता है जब एक अटैकर किसी विक्टिम को अपने जाल में फंसा ले, है ना। यानी कि ऐसा आजकल भी होता है, लोग फ्रॉड फ्रॉड मैसेजेस करते हैं, फ्रॉड ईमेल करते हैं, फ्रॉड आपको लिंक देंगे भाई इस पर क्लिक करो। तो अटैकर जब भी किसी एक विक्टिम को फंसा ले अपने जाल में और उसको मक्खन लगा के, आप कह सकते हो मक्खन लगाते लगाते उसको चूना लगा दिया, तो इसी को यहाँ पर फिशिंग बोला जाता है। उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर निकाल ली जाती है। तो साइबर क्राइम्स क्या हैं, किस प्रकार के होते हैं, ये आपको समझ में आया। अब इंडिया में साइबर क्राइम्स को लेकर क्या क्या चुनौतियाँ हैं, क्या क्या चैलेंजेस हैं, वो यहाँ पर राइटर ने डिस्कस किए हैं। सबसे पहला चैलेंज है absence of separate procedural code, जो कि सही बात है। आज के समय में प्रॉपर कोई रूल्स एंड रेगुलेशन नहीं है साइबर क्राइम को लेकर, या कंप्यूटर रिलेटेड जो ऑफेंस हो रहा है, कंप्यूटर से जो अपराध किए जा रहे हैं उसी को साइबर क्राइम बोलते हैं। इसकी तहकीकात के लिए कोई भी proper codes, proper rules and regulations नहीं देखने को मिलेंगे।
सेकंड जो प्रॉब्लम है transnational nature of cyber attack. काफ़ी सारे जो साइबर अटैक्स हो रहे हैं वो विदेशों से हो रहे हैं, फॉरेन टेरिटरीज से हो रहे हैं, तो उनको पकड़ पाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। ये भी एक प्रॉब्लम है। थर्ड प्रॉब्लम है एक्सपैंडिंग डिजिटल इकोसिस्टम। पिछले कुछ सालों में इंडिया में डिजिटाइजेशन बहुत तेज़ी से बढ़ा है और कोरोना के बाद तो स्पेशली आप देख पाओगे हर एक व्यक्ति कहीं ना कहीं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आ चुका है। घर के आप सभी के लोग आप देख पाओगे मैक्सिमम लोग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर होंगे, फेसबुक, इंस्टा, व्हाट्सएप, इन सब चीज़ों पर। सोशलाइजे सॉरी डिजिटाइजेशन बहुत तेज़ी से हुआ, लोगों ने ऑनलाइन पेमेंट स्टार्ट कर दिया और कहीं ना कहीं यही हमारे लिए और साइबर अटैकर्स के लिए अच्छी चीज़ बन गई। साइबर अटैकर्स के लिए यहाँ पर ये एक अवसर बन गया लोगों के ऊपर अटैक करने का। आज के समय पर जो टेक्नोलॉजी है वो इतनी तेज़ी से बढ़ रही है, डिजिटाइजेशन इतनी तेज़ी से हो रहा है, कंटेंट इतना ज़्यादा क्रिएट किया जा रहा है, बहुत सारा डेटा ऑनलाइन चल रहा है, तो इसके लिए कहीं ना कहीं जो साइबर क्रिमिनल्स हैं हमारे, हैकर्स हैं हमारे लिए, उनके लिए एक अवसर आता है ऐसे एरिया में अटैक करने का। फिर उसके बाद में एक और प्रॉब्लम क्या है, लिमिटेड एक्सपर्टीज़ एंड अथॉरिटी। जितने भी अपराध जैसे क्रिप्टो करेंसी है, अब क्रिप्टो करेंसी कभी कभी आप वर्ड सुनते होंगे जो नए लोग हैं चकरा जाते हैं, क्रिप्टो करेंसी है क्या, कैसे बनती है। वैसे मैंने आपको कई बार पढ़ा रखा है कैसे क्रिप्टो करेंसी बनाई जाती है, क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्टमेंट होता है, लेकिन पता है क्रिप्टो करेंसी को लेकर भी साइबर फ्रॉड्स हुए हैं बड़े बड़े, और कई बार ऐसे क्रिप्टो करेंसी से रिलेटेड जो अपराध होते हैं ना, इनको सॉल्व करने की जो एक्सपर्टीज़ हमारे पास में नहीं है। ऐसे क्राइम को लेकर एक्सपर्टीज़ या सॉल्व करने का तरीका कैसे निपटाया जा सकता है वो हमारे पास में तरीका ही नहीं है, एक्सपर्टीज़ नहीं है, टेक्नोलॉजी नहीं है। ये भी अपने आप में एक चैलेंज है। फिर राइटर ने मेंशन किया है कि क्या तरीके हो सकते हैं जिससे हम साइबर क्राइम्स को इंडिया में टैकल कर सकते हैं, साइबर क्राइम से निपट सकते हैं। सबसे पहला तरीका साइबर सिक्योरिटी अवेयरनेस कैंपेन। हमें इस प्रकार के कैंपेन या अभियान स्टार्ट करने होंगे। सरकार को अलग अलग लेवल्स के ऊपर में बड़े बड़े एरिया में जो अवेयरनेस कैंपेन्स हैं, है ना, जागरूकता के लिए जो अभियान है वो स्टार्ट करने होंगे। साइबर फ्रॉड्स के बारे में इंफॉर्मेशन बतानी होगी, है ना, लोगों को बोलना होगा कि आप स्ट्रॉन्ग पासवर्ड, यूनिक पासवर्ड का यूज़ करो। जो पब्लिक वाईफाई होता है उसको इस्तेमाल मत करो। कई बार पब्लिक वाईफाई से भी जैसे आप वाईफाई कनेक्ट करोगे समझ लो आपके ऊपर अटैक होने वाला है आपके मोबाइल के ऊपर, ठीक है, तो पब्लिक वाईफाई भी कभी कभी डेंजरस बन जाता है। तो ये ऐसे साइबर फ्रॉड से बचने के लिए हमें लोगों को जागरूकता कहीं ना कहीं यहाँ पर जागरूक करना होगा स्पेशली, ठीक है। सेकंड जो यहाँ पर तरीका है जिससे यहाँ पर साइबर क्राइम से लड़ा जा सकता है वो है साइबर इंश्योरेंस। जैसे आपकी कार का इंश्योरेंस होता है, हेल्थ का इंश्योरेंस होता है, कार टूट गई, कहीं पर एक्सीडेंट हो गया तो आप इंश्योरेंस का पैसा ले सकते हो अपनी रिकवरी के लिए। वैसे ही साइबर इंश्योरेंस भी होना चाहिए, ये यहाँ पर एक तरीका बताया जा रहा है। बड़ी बड़ी कंपनीज होती हैं, बड़ी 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 कंपनीज पर ऐसे इंसिडेंसेस हुए हैं, बड़े बड़े इंसिडेंसेस, जिन कंपनीज पे साइबर अटैक हुआ और वो कंपनी लॉस में आ गई, ख़त्म हो गई कंपनी वो, तो लेकिन उनके पास में कोई साइबर इंश्योरेंस नहीं था तो वो रिकवर नहीं कर पाई। अगर इंश्योरेंस होता तो वो इंश्योरेंस से पैसा निकलवा सकती थी, थोड़ा बहुत रिकवर कर सकती थी। तो उस प्रकार का इंश्योरेंस होना चाहिए ताकि यहाँ पर वो कंपनी रिकवर कर सकें इस प्रकार के रिस्क से।
समझ गए। तीसरा यहाँ पे काम होना चाहिए डेटा प्रोटेक्शन लॉ। जो डेटा है, डेटा कहीं ना कहीं आज के समय पर एक नई करेंसी की तरह दिख रहा है। डेटा बहुत इंपॉर्टेंट बन चुका है। एक इंसान को जो नॉलेजेबल पर्सन होगा ना, उसके लिए छोटा सा डेटा भी एक इंसान का काफ़ी है। आपने एक मूवी देखी होगी, वो बोलता है डेटा, डेटा मेरे लिए सारे एसेट हैं। पता नहीं यार कौन सी मूवी है, मुझे याद नहीं आ रही नाम, साउथ की मूवी है, ठीक है। एक बार मैंने देखी थी, घर पे सब देख रहे थे, तो मैंने देखी थी तो मैंने कहा यार बिल्कुल सही है, ऐसा ही हो रहा है एग्जैक्टली। अब देखो यहाँ पर क्या है, इस कॉन्टेक्स्ट में बोला जा रहा है कि अगर हम डेटा प्रोटेक्शन लॉ की बात करें, हमारे पास में कुछ कानून होने चाहिए मजबूत। इसमें यूरोपियन यूनियन ने बढ़िया काम किया है। यूरोपियन यूनियन का जनरल डेटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन बढ़िया है। India personal data protection bill 2019 अभी इसको हटा दिया गया है, नया बिल लेकर आया जा रहा है, तो इस प्रकार के लॉज की हमें आवश्यकता है। एक और काम कर सकते हैं, कोलैबोरेटिव ट्रिगर मैकेनिज्म। हमारे देश के लिए, इंडिया जैसी कंट्री के लिए जहाँ पे बड़ी पॉपुलेशन है, सिटीजन्स के ऊपर खतरा है साइबर अटैक का, अभी प्रॉपर नॉलेज नहीं है, अवेयरनेस नहीं है, तो यहाँ पे ज़रूरत है हमें कि जितने भी बड़ी बड़ी पार्टीज़ हैं उन सबको साथ में लेकर आया जाए, साथ में मिलकर वो काम करें, हमारे सिटीजन्स की प्रोटेक्शन को लेकर काम करें, बिजनेस को साथ में लेकर आया जाए, ताकि यहाँ पर इस प्रकार के साइबर अटैक से लोगों को बचाया जा सके। समझ गए? तो ये था पूरा का पूरा डिस्कशन। नाउ स्टार्ट करते हैं आज के प्रीलिम्स रैपिड फायर के क्वेश्चंस। जो भी हमने डिस्कस किया आज के इस वीडियो में, अब देखना है, टेस्टिंग करनी है कि आपने कितने अच्छे से सुना है, कितने कंसंट्रेशन के साथ में सुना है। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर बात करता है आईएनएस विक्रांत के बारे में। आईएनएस विक्रांत को लेकर दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, आईएनएस विक्रांत इंडिया का पहला इंडिजीनियसली यानी खुद का डिज़ाइन किया हुआ और मैन्युफैक्चर किया हुआ एयरक्राफ्ट कैरियर है। सेकंड स्टेटमेंट बोलता है कि आईएनएस विक्रांत को पावर मिलती है चार अलग अलग छोटे छोटे मॉड्यूलर रिएक्टर से। तो बताओ दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option number A one only, option number B two only, option number C दोनों सही हैं, या ऑप्शन नंबर डी दोनों के दोनों गलत हैं। बताओ, बहुत सरल सा क्वेश्चन है। आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में यूरिया गोल्ड के बारे में बात की गई है। यूरिया गोल्ड को लेकर दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। सबसे पहला, यूरिया गोल्ड बेसिकली नई प्रकार का यूरिया या नई वैरायटी यूरिया की आ चुकी है, जहाँ पे हम लोग फॉस्फोरस को मिला रहे हैं, फॉस्फोरस की वजह से गोल्डन कलर का हो रहा है, क्या कुछ ऐसा है? सेकंड स्टेटमेंट बोला जा रहा है कि जो यूरिया गोल्ड है कहीं ना कहीं नीम वाले यूरिया को सरपास कर सकता है, यानी जो नीम का कोटिंग वाला यूरिया है ना, इसको ओवरटेक कर सकता है इकोनॉमिक और एफिशिएंसी दोनों ही बेसिस पर। तो बताओ दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option number A one only, option number B two only, option number C दोनों सही है, या ऑप्शन नंबर डी दोनों गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है ओसिरिस रेक्स के बारे में। तो ओसिरिस रेक्स एक नासा का स्पेसक्राफ्ट मिशन है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ये जो मिशन है ये किस चीज़ की स्टडी की बात करता है? ऑप्शन नंबर ए मून की स्टडी की, option number B gravitational waves, option number C asteroid, या फिर ऑप्शन नंबर डी सन। तो बताओ यहाँ पर इसका सही उत्तर क्या है। अगेन एक सिंपल क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन में पूछा गया है जो ढाला क्रेटर है, ये ढाला क्रेटर रिसेंटली न्यूज़ में देखने को मिला है, कौन से राज्य में आपको ये देखने को मिलेगा ये बताना है। Option number A Gujarat, option number B Maharashtra, option number C Odisha, या फिर ऑप्शन नंबर डी मध्य प्रदेश। बताओ इसका सही उत्तर क्या है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे मिलीपेड के बारे में पूछा गया है। मिलीपेड को लेकर दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। अब यहाँ पे जब मैंने आपको मिलीपेड के बारे में पढ़ाया था ना, तो मैंने इतना जोर नहीं दिया इसके ऊपर, क्यों? क्योंकि The Hindu के वीडियो में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे। तो मैंने एक पॉइंट मिस कर दिया था कि जो ये मिलीपेड है ये कहीं ना कहीं आर्थ्रोपॉड फाइलम को बिलोंग करता है। इस पर्टिकुलर जो यहाँ पर कह सकते हो क्लास है, इस क्लास को बिलोंग करने वाला यहाँ पर एक प्रकार का एनिमल है। ठीक है, वैसे ही तो इसका आंसर अच्छा देखिए क्या होगा आंसर। तो मिलीपेड को लेकर जो दोनों स्टेटमेंट्स हैं वो दोनों के दोनों सही हैं, both one and two is the correct answer. Next question पर आएंगे। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया मार्केरियन 421 को लेकर। मार्केरियन 421 रिसेंटली न्यूज़ में देखने को मिला है। बताना यहाँ पर ये मार्केरियन 421 क्या है। ऑप्शन नंबर ए, क्या ये एक सुपर मैसिव ब्लैक होल है? ऑप्शन नंबर बी, क्या ये एक न्यूली फाउंड प्लैनेट है? ऑप्शन नंबर सी, क्या ये एक एस्टेरॉइड है? या फिर ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे इंडिया इनिशिएटिव के बारे में पूछा गया है। इंडिया इनिशिएटिव को लेकर दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। सबसे पहला, ये एक नेशनल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पोर्टल है भारत का। सेकंड, ये बेसिकली इंडिया इनिशिएटिव क्या है, एक जॉइंट इनिशिएटिव है ministry of electronics and information technology और नीति आयोग का। तो बताओ, याद आ रहा होगा आपको क्या पढ़ाया था मैंने, बताओ दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option number A one only, option number B two only, option number C दोनों सही हैं, या ऑप्शन नंबर डी दोनों के दोनों गलत हैं। तो दोस्तों ये थे सारे के सारे हमारे क्वेश्चंस। आई होप आप लोगों ने मैक्सिमम क्वेश्चंस को बिल्कुल सही सही अटेम्प्ट किया होगा। चलो अब इनके आंसर्स को देखना स्टार्ट करते हैं। लास्ट वाले क्वेश्चन से हम सारे के सारे आंसर्स को कवर करना शुरू करेंगे। यहाँ पे आपसे इंडिया इनिशिएटिव के बारे में पूछा गया था कि बताओ दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो केवल पहला वाला सही है, दूसरा वाला गलत है। क्यों? आपको पता होगा, क्योंकि ये तो मैंने आपको बताया था कि यहाँ एक नेशनल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पोर्टल है भारत का, ये इंडिया इनिशिएटिव। लेकिन दूसरा वाला गलत इसलिए है क्योंकि इंडिया इनिशिएटिव एक जॉइंट इनिशिएटिव तो है और मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी भी है उसमें, लेकिन नीति आयोग नहीं है। इस मिनिस्ट्री ने नैसकॉम और दूसरी बॉडी के साथ में मिलकर यहाँ पे कह सकते हो एक जो इनिशिएटिव है, जॉइंट इनिशिएटिव वो बना रखा है। दूसरी बॉडी है NEGD, that is national e governance division. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था मार्केरियन 421 रिसेंटली न्यूज़ में था, ये क्या है? तो बेसिकली एक ये सुपर मैसिव ब्लैक होल है, अभी हमने बहुत डिटेल से डिस्कस किया था, रिसेंटली न्यूज़ में था। मिलीपेड को लेकर ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था ढाला क्रेटर को लेकर, हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है कौन से राज्य में है, तो मध्य प्रदेश के अंदर है, शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट के अंदर में ढाला नाम के गाँव में जो है एक बहुत बड़े साइज़ का जो मीटियोराइट है वगैरह था। अच्छा, उस मीटियोराइट का नाम बता सकते हो क्या था? तो उसी वजह से यहाँ पर जो गड्ढा है ये कहीं ना कहीं एक गड्ढा बन चुका है जिसको हम ढाला क्रेटर नाम देते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था ओसिरिस रेक्स एक नासा का स्पेसक्राफ्ट मिशन है, ये किस चीज़ की स्टडी के बारे में बात करता है? तो उसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी एस्टेरॉइड। ठीक है, जो हमारे रॉकी पार्टिकल्स होते हैं अंतरिक्ष के अंदर, उसकी स्टडी की बात करता है। अच्छा, यहाँ पे कौन से एस्टेरॉइड की बात की जा रही है? जो ये नासा का ओसिरिस रेक्स स्पेसक्राफ्ट है ये कौन से एस्टेरॉइड पर गया था, कौन से एस्टेरॉइड से सैंपल लेकर आया, ज़रा उस एस्टेरॉइड का नाम बता दो, बहुत ही सिंपल सा नाम है। तो दोस्तों ये थे सारे के सारे हमारे डिस्कशंस। अच्छा, यूरिया गोल्ड वाला क्वेश्चन रह गया है अभी। यूरिया गोल्ड को लेकर पूछा गया था, बताओ दो स्टेटमेंट है कौन सा सही है। तो यहाँ पर हमारा सही उत्तर है option number B two only. पहला वाला क्यों गलत है? तो दोस्तों पहला वाला इसलिए गलत है क्योंकि यूरिया गोल्ड ये गोल्डन कलर का इसलिए है क्योंकि इसमें सल्फर मिला हुआ है, सल्फर की वजह से ये गोल्डन कलर का है, समझ गए। और यहाँ पे बोला जा रहा है कि यूरिया गोल्ड एक नई वैरायटी है जिसमें फॉस्फोरस है, फॉस्फोरस नहीं सल्फर है। दूसरा स्टेटमेंट ये सही है, पहला वाला गलत था, क्यों गलत था हमने देखा। दूसरा वाला सही है क्योंकि नीम कोटेड यूरिया के कंपैरिजन में कहीं ना कहीं यूरिया गोल्ड ज़्यादा बेटर है और कहीं ना कहीं नीम कोटेड यूरिया को सरपास कर चुका है, पीछे छोड़ चुका है इकोनॉमिक वायबिलिटी और एफिशिएंसी के कैटेगरी में। तो यूरिया गोल्ड थोड़ा बेहतर नज़र आ रहा है, समझ गए। तो यूरिया गोल्ड के बारे में इन्फॉर्मेशन हो गई। तो दोस्तों ये थे सारे के सारे आर्टिकल्स। आई होप आपको मज़ा आ चुका होगा, बहुत कुछ जानने को मिला होगा। नाउ मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।